आज हम लोग beam का ड्राइंग कैसे रीड किया जाता है वो सीखने की कोशिश करेंगे। क्या होता है मेन बार, क्या होता है एक्स्ट्रा बार, सब कुछ इन डिटेल्स में क्लियर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा, इसीलिए पूरा एंड तक देखिएगा। और ऐसे ही civil सर्वे से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए Mahadev civil engineering YouTube channel को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इधर मेरे पास एक beam का ड्राइंग है, तो इस beam का ड्राइंग से हम लोग क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो इधर देखिए सी जीरो टू एक कलम है, सी जीरो थ्री एक कलम है और सी जीरो फोर एक कलम है, और इस तीनों कलम को आपस में जोड़ के रखा है ए beam, ठीक है। ये जो beam दिख रहा है आपको ए beam, और ए सी जीरो फोर कलम के बाहर भी beam को कंटिन्यू किया गया है। इधर देखिए और एक beam जो है वो कनेक्ट हो रहा है इस beam पे आके। इधर देखिए एक डायमेंशन दिया गया है जो इंडिकेट करता है सी जीरो थ्री जो कलम है उसके सेंटर से सी जीरो टू जो कलम है उसके सेंटर तक का डिस्टेंस, ठीक है, कितना है पाँच मीटर एक सौ पचास। सी जीरो थ्री कलम से सी जीरो फोर जो कलम है इस दो कलम का सेंटर टू सेंटर का डिस्टेंस पाँच मीटर एक सौ पचास। और इधर जो beam एक्सटेंड हुआ है तो इस beam के सेंटर से सी जीरो फोर जो कलम है उसके सेंटर तक का डिस्टेंस कितना है दो मीटर एक सौ पच्चीस। इधर जो मेन बार है वो दो टाइप का है, एक होता है आपका टॉप मेन बार और दूसरा होता है आपका बॉटम मेन बार। अभी सबसे पहले हम लोग बॉटम मेन बार को लेके चलेंगे। तो इधर देखिए क्या बताया गया है, three piece twenty M M dia का बार यूज होगा मेन में और three piece sixteen M M dia का बार यूज होगा बॉटम एक्स्ट्रा में। एरो इंडिकेट कर रहे हैं बॉटम एक्स्ट्रा और बॉटम मेन को। अभी बॉटम मेन देखिए तो मेन बार कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, देखिए सी जीरो टू जो कलम है इस कलम से इधर एल लगा के स्टार्ट हो रहा है। कलम का जो कवरिंग है वो छोड़ेगा, वो कवरिंग छोड़ के इधर से स्टार्ट हो रहा है, पूरा कंटिन्यू जा रहा है। देखिए इधर भी है three piece twenty M M dia का ऑब्वियसली, और उसके बाद देखिए ये कंटिन्यू हो रहा है, ये देखिए ये बार कंटिन्यू हो रहा है, देख रहे हैं आप लोग, ठीक है, ये कंटिन्यू हो रहा है। ये देखिए इधर भी है three piece twenty M M dia का मेन बार, ठीक है, ये कंटिन्यू जा रहा है। इधर भी देखिए three piece twenty M M dia का मेन बार। तो पूरा ये जो मेन बार है ये कंटिन्यू सी जीरो टू कलम से स्टार्ट होके इस beam तक आया है। इसका टोटल लेंथ क्या होता है वो तो आप कैलकुलेशन अभी कर ही पाएंगे अगर कलम का साइज दिया होगा, ठीक है। अगर नहीं भी कर पाएंगे तो हम इस beam का कैसे आप, आ, बीबीएस निकाल सकते हैं उसका भी एक वीडियो अपलोड कर देंगे। तो आगे बढ़ते हैं, मेन बार बॉटम का हम लोग क्लियर कर चुके हैं। अभी हम लोग जाएंगे बॉटम एक्स्ट्रा में। इधर देखिए बता दिया गया है three piece sixteen M M dia का बॉटम एक्स्ट्रा यूज होगा। वो कहाँ तक होगा, कहाँ हम लोग प्लेस करेंगे वो बॉटम एक्स्ट्रा, देख लीजिए। इधर एक डायमेंशन दिया गया है, देख रहे हैं आप लोग, ठीक है। ये जो देखिए ये जो है ये बॉटम एक्स्ट्रा है, ओके। तो इसका आप देख ही पा रहे हैं कि इसका एक डायमेंशन दे दिया गया है कहाँ तक प्लेस होगा। ये कलम जो है सी जीरो टू इसका आउटर फेस से पाँच सौ पंद्रह, और इधर देखिए सी जीरो थ्री जो है कलम का आउटर फेस से पाँच सौ पंद्रह छोड़ के, ठीक है, इधर से भी सी जीरो थ्री से भी पाँच सौ पंद्रह छोड़ के प्लेस होगा और सी जीरो टू से भी पाँच सौ पंद्रह छोड़ के प्लेस होगा। अभी इधर देखिए सी जीरो थ्री से पाँच सौ पंद्रह इधर भी छोड़ रहा है और इधर सी जीरो फोर से भी पाँच सौ पंद्रह छोड़ के जो बॉटम एक्स्ट्रा है वो प्लेस हो रहा है। और ये सी फोर से ये जो beam इधर कनेक्ट हुआ है, इधर तक कोई एक्स्ट्रा नहीं है। देखिए मेन बार ही प्लेस किया गया है, बॉटम मेन बॉटम एक्स्ट्रा दोनों क्लियर है। अभी देखिए हम लोग क्या करेंगे, टॉप बार में जाएंगे, टॉप एक्स्ट्रा और टॉप मेन में। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं टॉप मेन का, ठीक है। इधर बताया गया है कि three piece twenty M M dia का टॉप मेन बार यूज होगा और three piece sixteen M M dia का टॉप एक्स्ट्रा बार यूज होगा। ये देखिए इधर से टॉप मेन बार कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है, इधर से कंटिन्यू हो रहा है, इधर भी दिखाई दे रहा है three piece twenty M M dia का, ये भी कंटिन्यू हो रहा है। सी जीरो थ्री कलम के इधर भी आके इधर दिखा रहा है कि three piece twenty M M dia का बार आ रहा है, इधर भी, इधर भी कंटिन्यू हो रहा है, पूरा कंटिन्यू हो रहा है, इधर भी दिखा रहा है, ठीक है, three piece twenty M M dia का। तो इधर भी मेरा वो बार कंटिन्यू जा रहा है और इधर भी दिखा रहा है, देखिए three piece twenty M M dia का कंटिन्यू है, इधर भी दिखा रहा है three piece twenty M M dia का, पूरा कंटिन्यू होके इधर इस beam तक आ रहा है। ये देखिए तो ये क्लियर है टॉप मेन बार कहाँ से कहाँ तक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग देखेंगे कि जो टॉप एक्स्ट्रा बार है वो कहाँ से कहाँ तक यूज हो रहा है। टॉप एक्स्ट्रा इधर क्या बताया गया, मेन बार हम लोग क्लियर कर चुके हैं three piece twenty M M dia का, ये क्लियर है, ठीक है। अभी हम लोग टॉप एक्स्ट्रा के बारे में बात करते हैं। टॉप एक्स्ट्रा देखिए कहाँ से स्टार्ट हुआ है, इधर से एल जोड़ के स्टार्ट हुआ है, कहाँ तक जाएगा देखिए ये जा रहा है। ये जो कलम है C zero two, C zero two कलम के आउटर फेस से एक मीटर दो सौ नब्बे तक ये जो लेंथ है, ये लेंथ इंडिकेट करता है एक्स्ट्रा की लेंथ को, ठीक है। अभी देखिए बीच में कोई एक्स्ट्रा नहीं है, ठीक है। अभी फिर जाके एक्स्ट्रा कहाँ ऐड हो रहा है, सी जीरो थ्री कलम पे, ठीक है। देखिए सी जीरो थ्री कलम से सी जीरो टू के डायरेक्शन में एक मीटर दो सौ नब्बे तक एक टॉप एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है, ठीक है, जिसका डाया कितना है सोलह एम एम। और कितना पीस बार हम लोग यूज करेंगे, थ्री पीस बार यूज करेंगे। और ये देखिए ये जो टॉप एक्स्ट्रा है, ये टॉप एक्स्ट्रा ना पूरा कंटिन्यू जा रहा है। देखिए सी जीरो थ्री इस कलम के राइट साइड तक, ये जो राइट साइड में आउटर फेस से एक मीटर दो सौ नब्बे तक ये जो टॉप एक्स्ट्रा है कंटिन्यू है। मतलब ये जो टॉप एक्स्ट्रा है सी जीरो थ्री पे जो टॉप एक्स्ट्रा है वो किधर तक कंटिन्यू है, इस साइड में एक मीटर दो सौ नब्बे से स्टार्ट होके इधर तक एक मीटर दो सौ नब्बे तक। और इधर देखिए सी जीरो फोर में भी टॉप एक्स्ट्रा तीन पीस प्रोवाइड किया गया है सोलह एम एम डाया का। ये जो कलम है सी जीरो फोर, इसका आउटर फेस से हम लोग कितना जाएंगे, इधर इधर जाएंगे एक मीटर दो सौ नब्बे। तो जो डिस्टेंस होता है उस डिस्टेंस से पूरा कंटिन्यू हो रहा है इस beam तक, ठीक है, समझ गए। अभी हम लोग देखेंगे ये सारे beam में स्टीरअप कैसे प्लेस होगा। तो इधर देखिए typical stirrups in all beams long section. तो इधर बता रहा है कि टू लेग्स स्टीरअप यूज होगा, एट एम एम डाया का स्टील यूज होगा उसमें। और इधर देखिए कलम के आउटर फेस से एक सर्टेन डिस्टेंस तक एक इंडिकेट किया गया है, एक सर्टेन डिस्टेंस को, जिसका नाम दिया गया है एस एल। और इधर भी सेम है, कलम के आउटर फेस से एक डिस्टेंस मार्क किया गया है जिसका नाम दिया गया है एस एल, ओके, ठीक है। तो इसको नाम दिया गया है, इस डिस्टेंस को नाम दिया गया है देखिए ए, जो क्या इंडिकेट करेगा? जो इंडिकेट करेगा स्टीरअप का सेंटर से सेंटर की डिस्टेंस तक, मतलब स्टीरअप का स्पेसिंग को इंडिकेट करेगा। और इधर देखिए, इधर भी सिमिलर वही है, और बीच में जो डिस्टेंस बचा हुआ रहता है, देखिए ये क्या कर रहा है, इसका नाम दिया गया है बी, वो भी स्टीरअप का सेंटर से सेंटर का डिस्टेंस को इंडिकेट करेगा। और इधर देखिए ये जो डी लिखा हुआ है, ये डिनोट क्या कर रहा है, ये डिनोट कर रहा है जो beam है उसके डेप्थ को, ठीक है। तो हम लोगों का जो beam है वो beam का साइज कितना है, 300 बाई क्या है, 300 बाई 500 है, ठीक है। beam का साइज 300 बाई 500, इधर 500 इसका डेप्थ है। तो इधर आ जाइए, देखिए इस टेबल पे typical stirrups in all beams, तो इधर टेबल में 500 का जो रो है, देखिए ये 500 का रो है, तो इसमें हम लोगों को अपना जो डेटा है वो मिल जाएगा, ठीक है। तो इधर 500 वाला डेप्थ है, वो वाला beam हम लोग देखेंगे। अगर आपका beam का डेप्थ होगा 600 तो आप ए वाला रो देखेंगे, ठीक है। तो इधर देखिए, इधर एसएल के कॉलम में क्या बताया गया है, एसएल जो है 900 है, ठीक है। तो ये हमारा एसएल कितना होगा, एसएल होगा 900, इधर भी हमारा 900 होगा, ठीक है। और उसके बाद क्या है, ए कितना है, ए है 100, तो ए इधर हो जाएगा 100, इधर भी 100, और बी कितना है, बी है, ये देखिए इधर बताया गया है 150, ठीक है। तो बी हो गया 150। अब इसका मतलब क्या होता है, ये जो कॉलम का आउटर फेस है, आउटर फेस से 900 mm तक, ये 900 mm तक जो स्टीरअप आप लोग प्लेस करेंगे, एक स्टीरअप के सेंटर से दूसरा स्टीरअप का सेंटर तक का डिस्टेंस होगा 100 mm। तो ये जो है ये स्पेसिंग बता रहा है, इतना डिस्टेंस तक हमको स्पेसिंग देना है 100 करके। इधर भी सिमिलर सेंटर टू सेंटर का डिस्टेंस कितना हो जाएगा 100 mm, और बीच का जो डिस्टेंस बचा हुआ रहता है उसमें क्या होगा, उसमें 150 स्पेसिंग में स्टीरअप बैठेगा, सेंटर से सेंटर का डिस्टेंस रहेगा 150। क्लियर है, समझ में आ गया। अभी देखिए जो स्टीरअप का हुक है, वो हुक का कुछ डिटेल्स दिया गया है, छोटा सा एक डिटेल्स है। अभी देखिए इधर क्या बताया गया है, ये जो हुक बेंड होगा वो 135 डिग्री एंगल में बेंड होना चाहिए, और इसका जो लेंथ होना चाहिए वो लेंथ होना चाहिए 75 mm, इतना ही बताया गया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया है मैं जो कुछ भी समझाना चाहता था। अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, या फिर मेरे लिए कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स आप लोगों के लिए खाली है, जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए good bye and keep learning.